करीब तीन हफ्ते पहले मिस्र के Alexandria शहर में पुरातत्व विभाग की टीम पहुंची। जैसे ही अफसर और कर्मी वहां पहुंचे, पूरा मोहल्ला वहां जुट गया। खुदाई का काम शुरू हुआ। देखते ही देखते करीब 16 फीट तक खुदाई के बाद एक पत्थर का ताबूत मिला। सत्ताईस हजार किलो भारी इस पत्थर के ताबूत को खोलने की कोशिश शुरू हुई। तभी कई लोगों ने अधिकारियों को टोका और चेतावनी दी कि अगर उन्होंने इसे खोला तो कयामत आ जाएगी। लोगों का कहना था कि ये संदूक श्रापित है। जैसे ही 2000 साल पुराना ये ताबूत खुला, लोगों की चीखें निकल गईं। उसमें तीन नर कंकाल मिले। बदबू इतनी थी कि सहना मुश्किल था, फिर भी लोग वहां से हटे नहीं। मिस्र में पाई गई इन तीन mummy के पास ना तो कोई जेवर मिले ना कोई बेशकीमती चीज। यहाँ तक कि इनके मांस भी सोने या चांदी के नहीं हैं। माना जा रहा है कि ये किसी गरीब परिवार की mummy है। बहरहाल तीनों कंकालों को Alexandria नेशनल म्यूजियम भेज दिया गया है। वहीं ताबूत सेना को सुपुर्द कर दी गई है। ऐसा लगा मामला शांत हो गया, मगर अब इस खोज की वजह से सनसनी मची है, क्योंकि एक शख्स ने मांग की है कि वह ताबूत में मिला खून पीना चाहता है। यही नहीं, उसने ऑनलाइन एक पिटीशन भी दायर की है जिसे करीब इकतीस हजार बाईस अपना समर्थन दे चुके हैं। लोगों की दलील है कि वे मिस्र के लोगों के इस खून को पीकर उनकी जैसी शक्तियां हासिल करना चाहते हैं। उनका मानना है कि यह एनर्जी drink जैसा शक्तिशाली है। हालांकि विशेषज्ञों का कहना है कि ताबूत में जो मिला वह खून नहीं बल्कि सीवेज का पानी है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में अपनी प्रतिक्रिया जरूर दें। इसे सोशल मीडिया पर शेयर करना न भूलें। ऐसी और अधिक जानकारियों के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।